बिसमिल्लाहिर रख्मान इरहीम असलाम अलेकुम Computer Graphics CS602 31st loss है MS Word में ही आपने इस assignment देमा करवानी है और इसमें दो टास्क दिये हुए है आप लोगों को आपने पहला question था Write a midpoint circle algorithm in 5-6 steps Calculate the pixel position using addition and subtraction Remember the screen coordinates as an integer parameter So we need algorithm adjust right algorithm यह algorithm आपके handouts में भी इसके closer closer चीज़े हैं आप जाकर search करेंगे midpoint circle algorithm तो आपको कुछ चीज़े मिलेंगी लेकिन सारा कुछ सही नहीं मिलेगा तो आप लोगों को radius चाहिए मैं आपको दो algorithm दोंगा आप जो मर्जी यूज़ कर लें इसको रिद्व बदल करनी है वो भी आप कर सकते हैं algorithm में numbering करना जरूरी होती है रिद्व रिद्व रेडियस और अफ ते सर्कल अनिशल इसका रेडियस से ही इसमें स्टार्ट करवा है तो whatever you can input like same हम कह सकते है read the x and y starting positions तो यह बेशक यह वाली line पहले लिख दें रेडियस बार बार में लिख दें तो आपकी मर्जी है calculate initial value of the decision parameter तो आप जहां से circle को start करवाना चाहते हैं central point उसका तो वो आप calculate करेंगे वो P होगा फिर loop चलाएंगे plot का एक function है जिसमें हम x और y जो है वो input करवाएंगे if d is less than 0 तो अगर d जो है वो 0 से less है तो फिर वो जो उन्होंने कहा है addition और subtraction तो यहां हम addition कर रहे हैं else subtraction y में हम subtraction करेंगे तो जमा और minus करके हमने उसके points निकाल लें और इस तरह आप next while x is less than y जब तक x जो है वो y से कम है उस वक तक यह condition चलती रहेगी और इसके symmetry points निकालने हैं symmetry point के बाद यह stop है यह five to six का algorithm है five to six steps का तो आप इनको लिख सकते हैं इसको अपनी wording में आप इसके variable भी बदल सकते हैं जो आपका दिल करें वो आप कर सकते हैं but steps को दियान में रखना है कुछ changes करनी है वो आप कर सकते हैं पहर आपको यहां से गदार हो और आपको दूसरा algorithm भी इसका दिखाऊंगा लेकिन यह algorithm आपको तक समय नहीं आना जब तक मैं आपको इसको run करके ना दिखा दूँ कि यह program actually है क्या इसके algorithm है क्या तो इसमें आप लोगों को जो है वो x-axis जैसे मैंने आपको कहा कि उसके input करने होंगे तो for example मैंने 200 and 300 और अब इसका मैंने radius input किया तो आपको बहुत ही मज़े की चीज नदर आएगी तो मैंने animation के साथ बनाया तो यह वो radius point से वो सारे art इसके coordinates निकलें यानि एक central point से उसने यहां से रीड़ा किया यहां से रीड़ा किया तो point से इस तरह करके इसके art बनाता है mid point लेके और यह फिर बनाता है मुझे तो यह animation बहुत पसंद आई यह आपका वो program है जो कि आपने इस algorithm के result में बनाना था और बनाना के इसको लिकना था इस पे आते हैं लेकिन उससे पहले पहले हम एक और algorithm देखके हैं दो algorithm तो आप इस तरह भी इसको लिक सकते हैं यह बिलकुल ही छोटा सा है लेकिन इसमें भी वही end if and loop जिनको थोड़ी बहुत programming आती है उनको यह चीज़ भी समझा देगी तो आप इनको खुद भी number one number two step कर सकते हैं यहां पर तो इसके steps down किया जा सकते हैं आप इनकी wording चेंड कर सकते हैं put to x is equal to zero y is equal to r in equation equation two we help p is equal to तो यहां पर radius input नहीं किया आप उसका भी step बना जें step one input radius यह इसके बाद step two बहुले हैं और repeat x is less than y plot x y if p is less than तो यह भी एक algorithm है आप इसको भी use कर सकते हैं लेकिन यह काफी shorter हैं उन्हें five to six का का था तो आप है यह वोई आप अगर आपको समझ आ रही हो तो इस तरह भी algorithm लेकिन numbering लिखना जरूरी है तो आप इसको भी use कर सकते हैं दोनों में इसको एक लिखना है दोनों आपके बाद में हमने question number two जो था write a C++ program to display the raster tied using multipoint algorithm the radius of circle and its coordinates in the point to your program तो you need to input radius and the coordinates of तो वो जो x-axis और उसका radius था आपने input करना हूँ मैंने करके भी दिखाए use the frame buffer technique to set the pixel position and the colors and the colors तो मैंने तो बहुत सारे color यूज की हैं आप इनको कम ज्यादा भी कर सकते हैं आपकी मरजिया चार color के साथ तरीन के साथ दो के साथ भी आप बना सकते हैं आपको सारा बता देता हूँ आपको टर्बो में ले जाते हैं आप लाइन बाइन कोड को देखेंगे यह आपने ms word में लिखना मैं वहाँ पर भी आपको दिखा देता हूँ hash include, conio, graphics, namespace, std, main इसमें आगे जो मैंने variable यूज़ के हैं int, h, k, x आप इनको चेंज कर सकते हैं लगी यह वही algorithm जैसे ही है यह graphics को driver को load करने के लिए यूज़ करते हैं auto-detection और initialize the graphic mode उसके लिए यह comments किये हुए यह graphic driver के लिए यह graph के लिए यहाँ पर मैंने वह उनको c++ का code बनाया inter circle x-axis then y-axis then radius को उनके लिए मैंने h, k, y use किया then y passing to the r and then d is equal to 1-r और उसके बाद while x is less than y if कोई algorithm को ही follow किया रहा है if d is less than 0 तो आप algorithm को भी देख सकते हैं if d is equal to d plus 2 multiply by x plus 3 तो यह उसके अंदर x-axis को move करवाने के लिए यहाँ पर d plus 2 multiply by x minus y plus 5 और यहाँ पर मैंने उसको डिले करवाया था कि वह जो आपको एनिमेशन में नजर आ रहे है वह मैंने 200 रखके उसको डिले करवाया कि वह आपको नजर आए कि अच्छा इस तरह करके बनता है तो आप इस लाइन को बेश रख ना लिखें तो यह सिरफ आपको दिखाने के लिए था y is equal to y minus 1 x is equal to x plus 1 और उसके बाद pixels यह जो था ना put pixels तो यह उसकी x-axis और y-axis के वह हमने put करवाने थे x plus h और y plus k और फिर वह one one kalo यह colour है तो यह colour है आप इसके जाएर पर मैंने बोला कि capital में आप red लिक सकते हैं और black लिख सकते हैं white लिख सकते हैं yellow लिख सकते हैं लें capital में और यहां पर मैंने तो art color use कि उसके art coordinates बनते हैं इसके art जो है वो अगर आप जाकर अपनी पढ़े हैं और इसको सुनें जितनी वीडियो मैंने सुनी है तो आपको समझ आएगी कि इसके वह आठ कोने बनते हैं जो कि मैंने आपको दिखाए हैं कि वह किस तरह एक सरकल के आठ हिस्से होते हैं उसके वह एक सैंटर पॉइंट से उसकर एक एंगल बनता है और वो उसका एकस एकसिस बनता है उसके लिहाज से वह सारे ट्राव हुए है कलर्स के लिहाज से तो यह आठ के आठ कलर कोड है अब आप यह ना करियेगा कि 9,10,11 भी लिखने बैट्स है तो आप मैं तो यह मशवरा दूँगा कि किसी ने अगर चेंज करना तो इसको 8,7,3,2 इस तरह करके थोड़ा सा कोड को अगर आपने डिफरेंट करना तो आप कर सक रेकर आपी यह सकते हैं से अकिन बाकी यह उसको नई को अगरा दो आप मैंने ठीड हाजवे करेंगे एक्स प्राइट क पर हर जगह पर रहाए रंछेगे एक्स की थे रहा है तो यह एखके लें यह त्ष्पित सकता है सारे पाउलों की तरह एक ही वैरियबल ना यूज कर दें और कलर कोड मैंने आपको बार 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 बोल दी है 123456 और यह वैसे भी में जमा करवाना तो कोड रन करने की तो जरूरत नहीं है बाकि इसको चौक है वो कर ले रन और उसके बार इसको बनाने का तरीका भी ड करेंगे करेंगे तब यह बनता है उसको जब रन करना तो 32 बिट पर रन करना तो मैं चाहरा हूं कि यह सारी चीज़ें आपको पता हूं जिस कोड ठोड़ा शौक है वो इसको बना ले बाकी लोग सीदा सीदा इस कोड को कापी करें और कापी करके MS वर्ड में ले जाएं और जैसे यहां पर रखा हुआ है तो यह इस तरह आपने लिख देना है वैरियेबल्स कोशिश करें बदल ले नहीं तो आपके लिए खत्रा हो सकता है कापी पेस्ट का तो इसको काइनली अगर आप कर सकते हैं तो आप मेरी तरफ से सिजेशन है कि आप कर लीजेगा क्योंकि य अगर आप कोड बदलने हैं और थोड़ा बहुत वैरियेबल्स बदलने तो आपका काम चल सकता है इतनी सिजेशन इतनी डवाइस आपके लिए काफी है थैंक्यू थैंक्स पर वर्चिंग